हेलो फ्रेंक्स, वेलकम तो माई चैनल, तो इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको चैप्टर 2 कंप्रीट करवा दिया है, पॉलिनॉमियल का, तो आज मैं आपको उसकी समरी बता रही हूँ, यह समरी वैसे आपके बुक के पीछे बिची होती है, हम हाँ से भी पढ़ सकते ह क्यों कि अगर कोई एक्स्प्रेंट करता है, तो वो ज्यादा अच्छे से समझ आता है, तो इसमें हमने पॉलिनॉमियल पढ़ा था, कि जो पॉलिनॉमियल होते हैं, वो कोई भी एक एक एक्वेशन हो सकती है, जैसे 3X2 प्लस 2X2 प्लस 1, यह पॉलिनॉमियल होते हैं, अब यहां किak taraf है मतहले होते हैं, इसमें 3 प्लस 1, और जो पॉलिनॉमियल होते हैं, जो वह जाएक एक एकवेशन हैं, इसमें 3 प्लस 2 प्लस 1 और ज़ो टिलं। होती है पॉलिनॉमियल की, वह उसकी मैक्सिमुम पावर होती है और अगर किसी भी polynomial में, उसकी जो maximum power होती है, वो one होती है. तो उसको बोलते है linear polynomial, two होती है, तो उसको बोलते है quadratic polynomial, और अगर three होती है, तो उसको बोलते है, cubic polynomial. और अगर जैसे यह polynomial है, इसका हमें zero निकालना है. suppose यह एक polynomial है हमें इसका 0 निकालना है तो हमें x की ऐसी value निकालना होकी जिस पर यह term पूरी 0 हो जाती है तो ऐसी x की value हम क्या कर सकते है x equal to minus 1 तो यहाँ पर आजएक है 3 minus 1 का square plus 2 into minus 1 plus 1 3 minus 2 plus 1 sorry यहाँ पर हम minus दे जाते हैं तो 3 minus 3 is equal to 0 तो x equal to minus 1 इस polynomial का एक 0 है तो x plus 1 क्या है इसको factor है यह मैं आपको पहले भी समझा चुके हूँ और इसके बाद कुछ identities आती है जो मैंने आपको पहले भी समझाए कि exercise start करने से पहले वह मैं एक बार आपके बार दिखा देती हूँ अब वीडियो रोके इन identities को यादवा हो लिएक भी सेक्के अपने notebook में बात के लिए अबस एक्सोर बात को पहले इसके अप्साइ पिनो रिसिता प्स एक फ्सकेरद रिसेक प्स अप्स तट को ऊटे अप्सीलिक अप्स्पर ड्स एक्स निप्स अप्स आब खले टीग plus y cube plus 3xy x plus y x minus y cube equal to x cube minus y cube minus 3xy x minus y और इन दोनों bracket को अगर आप खोल के भी एक identity बदा सकते हैं जो मैंने आपको exercise में बताई है और उस पर base question भी solve करवाए हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz equal to x plus y plus z x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx तो यहाँ पर जो यह chapter 2 है पूरा complete हो जाता है आप प्लिस मेरी इन वीडियो को देखिएगा और अगर आपको content पसंत आता है तो आप इसे ज्यादा से ज्यादा like and share करें मेरे channel को subscribe करना ना भूले thank you so much